आज मैं आपको बताऊंगी कि चिपन शामी कैसे बिनाए जाती है इंग्रीडियन्स चाहिए है दो बड़े मक चेने की दाली उस कह रही हो इसे मैंने आदे किंडी के लिए बहले पिगो दिया था अब मैंने इसका पानी फैंक दिया है आदे किलो चिकन एट कर दें हो मैं इसमें थोड़ा सा परी कुटावा हरा देनिया चार अधरी मिर्च एक बड़े साइस का टुमाटर वन टी स्पून इसमें गरम मसाला हाफ टी स्पून काली मिर्च एंड फुल टेबल स्पून जीरा स्वेच जीरा वन टेबल स्पून इसमें मैं रचली पाउडर योज कर रहे हूँ हाफ टेबल स्पून टर्मरिक पाउडर और हस्बे जाएका नमग थोड़ा सा जिंजर अजरत बरीक उटा हुआ चार से पांच लेसन के जवे यूज कर रहे हूँ हूँ दो मीडियम साइस की में इसमें प्यास यूज कर रहे हूँ हूँ दो इसमें अंडे और एक मग पानी इन सब सीजों को बॉल करने के लिए एक बटन लोंगी मैं इसके अंदर ही भीगी वी चनी की डाल दाल दोंगी शारी प्यास लैसन अध्रक हरी मिर्च और टमाटर अल्सपीस होट स्पाइस चिकन और एक मग पानी अप्यास तेज आच पर मैं इसे बॉलोने के लिए रख दूँगी अब इसे पतने के लिए रख दिया है जब यह बॉलोना शुरू जाएगा तो हम इसके लो फ्लेम कर देंगे पूरे तीन मिंट के बाद यह बॉलोना शुरू हो गया है अब मैं इसके नीचे मीडियम फ्रेम कर दूँगी और इसे पकने के लिए रख दूँगी जब चिकन गल जाएगा तो फिर हम चिकन निकाल देंगे अलग कर देंगे और जो बाकी मिक्स्चर है उसे हम गलने के लि पूरे आएग गिंटे के बाद चिकन तक रिबन गल जुके लिए चिकन में अलग कर लोंगी यह देखें लेट में निकाल लोंगी टोटली जो इसमें चिकन में सारा निकाल रही हो चिकन में अलग कर लिए है वो गल गया था अब मैं इसका ठुकन लगा के लग दूँगी तब तक पानी भी इसका ड्राय हो जाएगा और दाल भी कर जाएगी लो फ्लेम पे कर दो पानी अब ने ने बिए को ठंडा होने के लिए रगदूंगी फरजी भी ठंडा हो जाएगा तो हम इसके चुटी चुटी पीसे सटे लेंगे पानिया इस तब ड्राय होना शुरू हो गया अब मैं इसके अंदर ये पॉरियंडर लीफ्स दिनिये के पत्ते अट कर दूँगी तो मैंने बार एक बार एक बार एक अट कर लिये थे और ढ़के रख दूँगी अब इसमें खोड़ा खोड़ा सा पानी है इसका नमक टेस्ट कर लेते हैं इसमें खोड़ा सानमक कर में हम एड़ कर देंगे इसके अंदर हाफ टीस्पून आप अपने जाएके के मताबिक कर सकते हैं पानी तक्रीबन फुष्ट हो गया मैं चूला बन कर दोंगी थोड़ा थोड़ा सा इसको मुस्टराइज रख है मैंने टिकए से आप टिक्वेन हो जाएक हो जाएज में दोंगे च्छे कर लीए बटाओं यह था भी दून इसा और सफटी सिर्व ग्रैंड़ में पीस रही हो उसमें इस जादा सही रहता है जाओने के जाओने तर्च आपेगें धुकाया है सी कैब ऐसे बânच बना लूगी इस मिक्सचर में अच्छ लेटी जाओगी बाल्स पार हूँआ यह गोल बोल्स बना लिए मैंने अब मैंसे ऐसे टिक्की बना लूँगी अब मैंसे टिक्की बना चुकिया हूँ और ऐसे बरी-बरी में सब मिक्चर्स की गोल टिक्की बना के रख लूँगी ऐसे मैंने सारी टिक्कीया बना लिए है तो, तो, ऺण अखिल स्थमिश्वें करदारी, रिष्ट में चमucaч में सारना में न्योगनादः धराटी, तो पहले अब चपष हैं तीकोन पिले अबमें टोरीगनें, भीकस के बीशीन देप टोकिन दोरी तो, और इसे पुंकिंग और में लख जोऊंगे अइसे बारी बारी में सारी टिक्यों को अंडे में गिप करके अगा जचीन होगी और इसके रही आगा हुई भी तेकला कोटा है या बिल्कुछ लो क्लीम पे मैंने से कुकिंगो यल में डाल की रख दिया था अब में इसकी साइड बदलें गिर तक्रीबर चार प्रण करें कोगी है तक्रीबर शाद करीब तक्रीबिन पहले मैंने इसकी साइड चेंज कर दी ती यह देखें मैंने अगें चेंज कर दी है दूसरी साइड से भी लाइब ब्राउन कलर हो गया उसका यह देखें तकरीबन दोनों साइड से यह अची तरह बन चुके हैं अब मैं इसकी नीचे फ्लेम बन कर दूँगी और शामे टिकी बन के त्यार है इसकी फ्लेम मैंने बन कर दूँगी कीविश्य इंकाल DR six में निकाल का वे खाए यहे में नकाल यह प्लेट भी ब varit बेट मस्कel शाया बन के त्यार है इसकी तरह पार भीबेलाए बताए करें आपको पसंद आएगी कि आपसे प्लाउ के साथ को देने के लिए video को झाल झाल